नमस्ते, सबको स्वागत है शिजी के क्लासरूम में। आज दसवीं कक्षा के छात्रों के नई कविता अकाल और उसके बाद के बारे में हम विचार करने जा रहे हैं। अकाल और उसके बाद। अकाल और उसके बाद हिंदी के प्रमुख प्रगतिवादी कवि नागार्जुन जी के सबसे प्रसिद्ध कविता है। अकाल माने फैमिन। अकाल और उसके बाद शीर्षक में है अकाल के समय हमारे स्थिति क्या है और अकाल के बाद की स्थिति, उसी पर चर्चा किया है। सिर्फ आठ पंक्तियां है। अकाल के बारे में चार पंक्ति, अकाल के बाद के बारे में चार पंक्ति, कुल आठ पंक्तियां। इस आठ पंक्तियों में दिखने में सरल है, पढ़ने में सरल है, सरल शब्द है, लेकिन गागर में सागर भरने की चेष्टा की है। गागर में ഒരു ചെറിയ മൺകുടത്തിൽ സാഗർ ഭർനെ की चेष्टा की है, ഒരു വലിയ സമുദ്രത്തെയാണ് ഒളിപ്പിച്ചു വെച്ചിരിക്കുന്നത്. आठ पंक्तियों में आठ पंक्तियां इतना गहरा है कि सामान्य रूप से देखने में सरल लगते हैं, लेकिन अंदर की ओर झांक कर देखते समय हम चौंक जाते हैं उसके अर्थ संपुष्टता देखकर। मुक्तक छंद में लिखा गया है एक कविता अकाल और उसके बाद, और आप जानते हैं वो अकाल के बारे में कवि नागार्जुन कहते हैं, कई दिनों तक चूल्हा रोए चक्की रही उदास, कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उनके पास, कई दिनों तक लगे भीत पर छिपकलियों की गश्त, कई दिनों तक चूहों के भी हालत रही शिकस्त। पहले चार पंक्तियां अकाल के बारे में। नागार्जुन प्रगतिवादी कवि होने के नाते अकाल के बारे में यानी कि कविता प्रस्तुत किया है एक निम्न वर्ग के रसोई से। एक निम्न वर्ग के लोग के रसोई में क्या है, वो चित्र प्रस्तुत कर कर हमें बता दिया गया है कि अकाल की स्थिति कैसी है। क्योंकि जब अकाल आते हैं, अकाल तो हमारे सबसे निम्न समूह के, समाज के सबसे निम्न लोगों को उसका असर पड़ जाता है। उसकी स्थिति, निम्न लोग की स्थिति देखें तो हम कह सकते हैं कि हमारे समाज ठीक है या गलत, या प्रगति प्रगति में है या समृद्धि में है या नहीं।
यहाँ अकाल में वो निम्न वर्ग के लोग के रसोई की चित्रण किया गया है, रसोई का चित्रण किया गया है और उसमें कहता है कि कई दिनों तक चूल्हा रोए, चक्की रही उदास। चूल्हा चूल्हा रो रहा है। हमेशा चूल्हा हंसता रहता है, जलता रहता है। अगर अकाल नहीं है, समृद्धि है तो रसोई में चूल्हा जलेगा, क्योंकि अन्न पकना है वहां। अन्न पकना के लिए स्वाभाविक है चूल्हे का जलन, लेकिन चूल्हा रो रहा है क्योंकि उसमें आग नहीं है। चूल्हा रो रहा है, जलता नहीं है। और चक्की रही उदास, चक्की उदास है। चूल्हे का सहजता है जलन में और चक्की की सहजता है उसकी चलन में, चाल में। यानी कि चक्की, अगर चक्की चलकर चलकर पीसा गए, पीसा है तो वहां अन्न पैदा होगा। चक्की के पीसने से ही आटा बन जाएगा, आटे से रोटी बन जाएगा। चक्की पीसने पर ही अन्न तैयार हो जाएंगे। अगर चक्की नहीं पीसा तो चूल्हा रोएगा। तो चूल्हा को हंसने के लिए चक्की की पीसना, यानी कि, कि चक्की का चलन, उदास से बाहर आना जरूरी है। लेकिन अकाल के समय में चूल्हा रो रहा है, चक्की उदास है। फिर कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उनके पास। कानी कुतिया, कुतिया तो कानी है। यहाँ दिखने लायक एक बात है कि कुतिया, कुत्ता नहीं कुतिया कहा गया है, क्योंकि कुत्ते से भी ज्यादा कुतिया अपने मालिक के प्रति वफादार है। वो घर छोड़कर कहीं नहीं जाता। अपने मालिक के जो स्थिति है उसमें वो भी शामिल है, उनसे कभी वही दूर नहीं हो जाते हैं। और उनको एक आशा है कि वो कानी है, इसलिए उसको एक आशा है कि अगर चूल्हा जलेगा तो उसे खाना मिलेगा। तो चूल्हा जलता है या नहीं, कानी है इसलिए उसको अपने आ, आ, कान का जरूर जरूरत पड़ेगा। इसलिए वो क्या चक्की, अगर चक्की पीसना पीसा पीस रहा है या नहीं, ये सुनने के लिए भी वो चूल्हे के पास सो रहा है। लेकिन वो सो रहा है क्योंकि वहाँ कोई काम नहीं है, चूल्हे का पीसने का आवाज़ नहीं है, या चूल्हे के जलने का आवाज़ नहीं है, या रोशनी नहीं है, और चक्की के पीसने का आवाज़ भी नहीं है, तो वो उसमें ही सो रहा। अगर फिर आगे देखिए, कई दिनों तक चूल्हा रोए चक्की रही उदास, कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उनके पास, कई दिनों तक लगे भीत पर छिपकलियों के गश्त, छिपकलियों के गश्त।
भीत पर छिपकलियों के गश्त है। क्यों? अगर छिपकलियों को खाना मिलेगा तो वो आपस में झगड़ा नहीं करते। फिर क्या करते हैं? वो समन्वय वो क्या करता है? वो शांत रूप से अपने भोजन का इंतजार करके कहीं और छिप कर बैठता है। लेकिन यहाँ चूल्हा, आप जानते हैं कि निम्न वर्ग के लोग के घर है, वहाँ चूल, अगर चूल्हे के जलन से ही छिपकलियों को अन्न मिल जाएगी। क्यों? अगर चूल्हा जलने से, अगर चूल्हा जलेगा तो वो रोशनी देकर कीड़े मकोड़े वहां आ जाएंगे। वो कीड़े मकोड़े से ही छिपकलियों का भोजन, अन्न संपुष्ट हो जाएगा। लेकिन चूल्हा जला नहीं है, इसलिए वहां कीड़े मकोड़े नहीं है, इसलिए छिपकलियां भी क्या अकाल में है, वो भी अकाल में है। और चौथा लाइन से, चौथा वाक्य से, पंक्ति से हमें यह पता चलता है कि समाज में भी, यानी कि बाहर वो प्रदेश, सभी प्रदेशों में भी अकाल है। कैसे? कई दिनों तक लगे भीत पर छिपकलियों के गश्त, कई दिनों तक चूहों के भी हालत रही शिकस्त। चूहा, चूहा एक ऐसा जीव है जो अपने अन्न के लिए दूर दूर तक चलते फिरते हैं, प्रयाण करते हैं। चूहा उस प्रदेश, सभी प्रदेशों में प्रयाण किया, लेकिन उससे एक अन्न का दाना भी नहीं मिला। इसका मतलब है समाज अकालग्रस्त है। तो चूहों से हमें पता चलता है कि समाज अकालग्रस्त है। तो चार पंक्तियों का अर्थ आपको मालूम हो गया। यह एक भी है, चूल्हा और चक्की दोनों निर्जीव है, निर्जीव है चूल्हा और चक्की। लेकिन निर्जीव चूल्हा और चक्की में कवि नागार्जुन ने मानवीय संवेदना का आरोप लगाया है। उनको भी एक जीव वस्तु के भावना से दिखाया गया है इस कविता में। चूल्हे की हंसना चूल्हे के रोने में बदल गया, चक्की का चलन, चाल चलन तो उदासी में बदल गया। तो मानवीय संवेदना अजीवों पर किया है, अजीवों पर मानवीय संवेदना का आरोप लगाया है। तो देखिए उस कविता कितना गहरा है।
कई दिनों तक, यानी कि अकालग्रस्त समूह के दृश्य एक निम्न वर्ग के रसोई से हमें दिखा रहा है कि वह समाज कैसा है। वहां चूल्हा और चक्की, चूल्हा रो रहा है, चक्की उदास है, कानी कुतिया चूल्हे के पास ही बैठा है, छिपकलियों छिपकलियां भीत पर अन्न ना मिलने से गश्त में झगड़े में चल चल रहे हैं और चूहों को भी हालत ही शिकस्त है क्योंकि समाज अकालग्रस्त है। कई दिनों तक, यहाँ देखिए कई दिनों तक, पहले कविता का शुरुआत ही कई दिनों तक, कई दिनों तक, कई दिनों तक, कई दिनों तक से होता है। तो अकाल अकालग्रस्त समाज का चित्रण यहाँ मिलता है पहले चार पंक्तियों में। अकाल का प्रस्तुतिकरण ऐसा किया है कि कई दिनों तक को आगे लेकर, शुरुआत तो कई दिनों से, കുറേ നാളേക്ക് കുറേ നാളേക്ക് കുറേ നാളേക്ക് अकालग्रस्त समूह का चित्रण है। देखें बाकी चार पंक्तियों में क्या कह रहा है। दाने आए घर के अंदर कई दिनों के बाद, धुआं उठा आंगन से ऊपर कई दिनों के बाद, चमक उठे घर भर घर भर की आंखें कई दिनों के बाद, कौवे ने खुजलाए पांखें कई दिनों के बाद। दाने आए घर के अंदर कई दिनों के बाद। तो समृद्धि का चित्रण ऐसा किया है कि पहले चार पंक्तियों में जो कई दिन आगे थे उसे अंत में लाया गया। दाने आए घर के अंदर कई दिनों के बाद। फिर धुआं उड़ा आंगन से ऊपर कई दिनों के बाद। कब धुआं उठता है? हाँ, चूल्हे के हंसने से, यानी कि चूल्हा हंसना शुरू कर दिया। कैसे हंसना शुरू कर दिया? चक्की अपना चाल चलन शुरू किया, चक्की अपना चाल चलन शुरू किया, उदासी को छोड़ दिया। तब चूल्हा जलने लगा, यानी कि चूल्हा हंसने लगा। हंसने से ऊपर धुआं उठे। धुआं उठने से यह पता चले चलता है कि वहां कुछ पक रहा है, यानी कि अन्न आ गया है। अगर एक निम्न वर्ग के रसोई से धुआं उड़ेगा तो हमें ये अंदाजा मिल जाता है कि समाज अकाल से दूर हो गया है, अकाल से छुट्टी पा गया है। और तो दाने आए घर के अंदर कई दिनों के बाद, धुआं उठे आंगन से ऊपर कई दिनों के बाद, यानी कि अन्न पक रहा है, चूल्हा हंस रहा है, जल रहा है, चक्की पीस रहा है। चमक उठे घर भर की आंखें, वहां कुछ जीव है। देखिए यहाँ किसी मानव का चित्रण नहीं किया गया है, बल्कि मानविक संवेदना का चित्रण किया है। यहाँ चमक उठे खर फर की आंखें, किन किन के आंखें? हाँ, छिपकलियों के, कानी कुतिया के, वो चूहे के, सबके सबके आंख चमक उठे। क्यों? उन्हें अन्न मिल गया। चूल्हा जलने लगा, कीड़े मकोड़े आ गए, खुश छिपकलियां। चूल्हा जलने लगा, चक्की पीसने लगा, खुश कानी कुतिया। उससे भी खुश है चूहे। क्यों? समाज अनाज के उस पकड़ से मुक्त हो गए। अनाज, समाज अकालग्रस्त नहीं है अब, अकाल के वो अकालग्रस्त से मुक्त हो गए समाज। तो कहीं कहीं जाए चूहे को अन्न मिलता है। तो खर फर की आंखें चमक उठे, कानी कुतिया के, छिपकलियों के और चूहा के। फिर और क्या हुआ? कौवे ने खुजलाए पंखे कई दिनों के बाद। चूहे के जैसा कौवा भी घर घर जाकर खाना खाता है, एक घर से नहीं बल्कि घर घर जाकर, घर घर जाकर खाना खाते हैं कौवा। तो जब कौवा अपने पंख खुजलाने के लिए बैठ जाते हैं तब हमें पक्का है कि समाज अकाल से मुक्त हो गया है, समृद्धि आ गया है। क्योंकि पेट भरने, पेट भर जाने के बाद ही कौवा अपने पंख खुजलाते हैं, क्योंकि वो आराम कर रहे हैं। आराम करते समय कौवा पंख खुजलाते हैं, यानी कि उसका पेट भी अब भरपूर है। समाज अकालग्रस्त नहीं है, समृद्धि वापस आ गया है। तो उस आठ पंक्तियों में समाज में अकाल आने से क्या क्या हो रहा है उसका दृश्य, चित्रण, चित्र हमें मिल रहा है। एक चित्र जैसी कविता है नागार्जुन के अकाल और उसके बाद। लेकिन कोई मानव या मानविक संवेदना का आरोप किया है, कोई मानव उस चित्र में नहीं है। अजीवों पर मानविक संवेदना का आरोप किया गया है इस कविता में।
पहले चार पंक्तियों में अकाल चलते समय समाज की दृष्टि की गई है, यानी कि एक निम्न वर्गीय रसोई, लोग के रसोई का चित्रण करते। चूल्हा रो रहा है, चक्की उदास है, छिपकलियों के गश्त झगड़ा कर रहे हैं, वो इधर उधर घूम रहा है, चूहे को भी हालत शिकस्त है, कानी कुतिया कुछ मिल जाने के इंतजार में चूल्हे के पास बैठा है। जब समृद्धि वापस आ गया अकाल के बाद सबके आंखें चमकने लगे, आंगन के ऊपर से धुआं उठने लगे, कौवे ने अपना पंख खुजलाने लगे। तो समृद्धि का दृश्य हमें इन पंक्तियों से मिलता है। कैसे? कई दिनों के बाद अंत में आ गया और अकालग्रस्त होते समय कई दिनों आगे है, कई दिनों से चूल्हा रोए, दाने आए घर के अंदर कई दिनों के बाद। यह है अकाल और उसके बाद की कविता का विश्लेषण। तो मुक्तक छंद में लिया गया है। प्रगतिवादी कवि है तो समाज के दृष्टि, एक समाज कैसा है इसका दृष्टि यानी कि उसका चित्र हमें मिलेगा निम्न वर्ग के आंखों से देखने पर। अगर निम्न वर्ग खुश है तो हमें पता चलेगा कि समाज स्वस्थ है, अच्छा है, समृद्ध है। अकालग्रस्त समाज का चित्रण अजीव पर जीव का यानी कि अजीव पर मानविक संवेदना का आरोप करते यहाँ नागार्जुन ने किया है। तो देखिए, पढ़िए अकाल और उसके बाद। धन्यवाद। It's bye from siji's classroom.